आज बना रहे हैं अस्टमी और नव्मी पर बनने वाले काले चने का प्रशाद काले चने का प्रशाद जो की माता को भोग जड़ाया जाता है बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और बहुत ही स्वादिस्ट और चटपटे बनेंगे और बिल्कुल लिपटवा बनेंगे जिसपे की मसाला कोट वह रहेगा जटपट से बनकर तयार हो जाएंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं माता के भोग में चड़ने वाले प्रशाद के काले चने तो यहाँ पर मैंने दो कप चने भिगो दिये हैं जिनकों की पूरी रात के लिए भिगो कर रखा है इन चनों को साथ से आठ कहंटे भिगोना बहुत जादा जरूरी है जिससे की यह अच्छी तरह से फूल जाएं चनों को दो-तिन बार पानी से अच्छी तरह धो लिया है और अब हम इसे डाल देते हैं कोकर में कुकर में हम इनको डालने के बाद सर्फ इतना पानी अड़ करेंगे कि चनों के उपर आ जाए हमें ज़्यादा पानी हाँ अड़ नहीं करना देखें मैं आपको दिखा भी रही हूँ क्योंकि इसी पानी से हमें चनों को अच्छी तरह से फ्राइ करना है और पकाना भी है तो यहाँ पर हमने पानी अड़ कर दिया है अगर आप नाप से देखें तो दो कप चनों में यहाँ पर डाला है दो कप पानी, इस से ज़ादा पानी एड़ ना करें और यहाँ पर डाल देते हैं भरकर एक चमच देसी गी इस देसी गी से जो टेस्ट आएगा चनों में वेब बहुत बहतरीन रहता है, बहुत ही अमेजिंग होता है यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देते हैं नमक और कूकर का ढकन बंद करके तेज आज पर 1 सीटी लगवाएंगे और फिर 5 मिंट के लिए हम इस पर धीनी आज पर इसे पकाएंगे यहाँ पर कुछ मसाले एड़ कर लेते हैं मसालों को हमें भिगो कर रखना है आदा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है आदा चम्मच चना मसाला पाउडर और साथ ही कश्मीरी लाल मिर्च डाली है आदा चम्मच और यहाँ पर हम 1.5 टेबल इस्पून धनिया पाउडर डालेंगे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और साथ ही थोड़ा सा पानी डालकर इस मसाले को भिगो कर रख देते हैं जब हम इस मसाले को गी या तेल में भूनते हैं कड़ाई में डालकर तो इसका टेस्ट बहतरीन होता है बहुत अच्छा होता है हमारे चने बहुत ही स्वाधिस्ट बनते हैं तो गैस रिलीज हो चुकी है कुकर की यहाँ पर चने अच्छी तरह से बॉइल हो चुके हैं और देखिए घी डालने से हुआ क्या कि धकन के उपर किसी भी तरह का पानी नहीं आया और बाहर नहीं निकला पानी और चने बिल्कुर पूरी तरह से पक चुके हैं अब इस मसाले में हम काट लेते हैं दो हरी मिर्च जिससे की चटपटे और सीखे बने अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं कड़ाई को गरम करेंगे मीडियम आच पर उसमें डालेंगे एक चमच देसी घी आप ते अब ज़से आड़को आड़को भी ऊनलेंगे और आज़ दीमी रखे गा नहीं तो मसाला हमारा जल जाएगा मसाले को हिल्कँ सा चला लेते हैं वह कुछ सेकंड्ट में ہी तेल रिलिस कर देता है और सीमें यहा परम मसाले में डाल देते अपने चने, चनो को हम पानी से अलग नहीं करेंगे, पानी के साथ ही एड़ करेंगे, इससे हमारे चने बहुत सॉफ्ट रहते हैं, उनकी स्किन हार्ड नहीं होती और खाने में बहुत ही स्वादिस लगते हैं, तो आप पानी इसमें जरूर एड़ कीजेगा, पानी से अलग चनों को ना करें अगर चने चार से पांच बहीने पुराने रखे हुए हैं घर पर आप उन्हें ही यूज कर रहे हैं तो जब हम चनों को उबालते हैं तो आधा चमच खाने का सोडा जरूर डाल दीजेगा क्योंकि उसी से वह बहुत जादा सौफ्ट बनेंगे मेरे चने नए है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है चनों के अंदर यहां पर मैं किसी परकार की खटाई का इस्तमाल नहीं करनी हूं ना अमचूर का ना चाट मसाले का क्योंकि हमारे हां जो भोग लगता है हम उसमें खटाई का इस्तमाल नहीं करते हैं अगर आप करते हैं तो आप ड बचा कर रखना है बिल्कुल ड्राय चने नहीं करने हैं क्योंकि उसी से सॉफ्टनेस बनी रहती है चनों के अंदर तो गैस हम कर देते हैं यहां पर बंद और यहां टाल देते हैं आधा कप बारीक कटा हुआ हराधनिया हरेधनिय को मैंने डंडी समेत काटा है मैं डंडियों को हरेधनिय से अलग नहीं करती क्योंकि सबजी का इससे टेस्ट बढ़ जाता है बहुत अच्छी लगते हैं हरेधनिय की डंडिया भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और देखिए हमारा माता के भोग के लिए चने का प्रशाद बनकर तयार है आप इसे बिना माता के भोग के लिए भी बनाेंगे टो बच्चे से जठपट खाएंगे और अगर आप बिना भोग के इसे बना रहे हैं तो इसके उपर आधा नीमू डालना ना बुले इधर मेरा हलवा भी तयार है बनकर तो भोग के लिए हलवा और चने दोनों चीज़ें तयार हैं बहुत ही अच्छे चने बने हैं खिले खिले और बिल्कुल इनके उपर मसाला एकदम कोटेड है तो आप इन चनों को बनाईए खाईए और अपने अनुभा मेरे साथ जरूर शेर कीज़े और मुझे बताईए कि जब आपने ऐसे करके चने बनाए तो आपके चने कैसे बने अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार